हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 11 geography का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखने वाले हैं फ्रेंड्स, जो आपके एग्जाम के विषय काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों यहाँ से आपका निश्चित ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है दोस्तों, भूगोल शब्द का प्रयोग किसने किया था? दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। ये 2019 में भी पूछा गया था दोस्तों, 2020 में भी पूछा गया था और 2022 में भी पूछा गया था। तो इसको आप लोग निश्चित ही याद रखिएगा दो, दोस्तों, क्योंकि इस बार आने का ये क्वेश्चन पूरी पूरी संभावनाएं बनती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए, इरोस्थनीज। अगला क्वेश्चन है, डोडा बेटा चोटी निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी श्रृंखला में स्थित है? तो ये दोस्तों आपका नीलगिरी की पहाड़ी में स्थित है, ठीक है। ये नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में कौन सी नदी द्रोणी भारत में सबसे बड़ी है? दोस्तों भारत में सबसे बड़ी नदी कौन सी है? सिंधु, ब्रह्मपुत्र, गंगा, कृष्णा। तो जो सबसे बड़ी नदी है दोस्तों वह गंगा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर दोस्तों, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित ज्वारीय परिकल्पना का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option number A, sir James Jeans, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, पृथ्वी के करोट पर कौन से दो पदार्थ पाए जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों आपका निकेल तथा तांबा, तांबा तथा लोहा, निकेल तथा लोहा, लोहा तथा चूना पत्थर। तो जो पृथ्वी के करोट पर है दोस्तों उसमें निकेल और लोहा पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत में सबसे ठंडा है? द्रास, पहलगांव, गुलमर्ग या फिर श्रीनगर। तो जो भारत का सबसे ठंडा स्थान है दोस्तों वह द्रास है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रादेशिक भूगोल किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये जो प्रादेशिक भूगोल है दोस्तों यह कार्ल रिटर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। आठवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित याम्योत्तर में कौन सा भारत का मानक याम्योत्तर है? ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 2019, 20, 2022 सभी ईयर में पूछे गए हैं, जिसको आप लोग याद रखिएगा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी, बेरासी डिग्री तीस, बेरासी बेरासी डिग्री तीस पूर्व, बेरासी डिग्री तीस ईस्ट, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी भू आकृति का निर्माण नदी के अपरदन क्रिया द्वारा होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए, जॉर्ज। अगला क्वेश्चन है दसवां नंबर, मृदा का सर्वाधिक व्यापक और उपजाऊ प्रकार कौन सा है? इनमें से दोस्तों सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी या फिर लेटेराइट मिट्टी। तो जो सबसे उपजाऊ मिट्टी है दोस्तों वह जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। अगला क्वेश्चन है ग्यारहवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे छोटा महासागर है? इनमें से दोस्तों सबसे छोटा महासागर कौन है? आर्कटिक महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर। तो जो सबसे छोटा महासागर है दोस्तों वह आर्कटिक महासागर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। अगर यहाँ पे पूछे दोस्तों सबसे बड़ा महासागर तो प्रशांत महासागर, ठीक है। बड़ा पूछे दोस्तों तो प्रशांत महासागर और छोटा पूछे तो आर्कटिक महासागर।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में लोकतक झील है? तो ये दोस्तों आपका जो लोकटक झील है फ्रेंड्स वह मणिपुर में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस सूर्य से आने वाली हानिकारक पैंगनी पैराबैंगनी किरणों से बचाती है? जो सूर्य से हानिकारक किरणें आती है दोस्ती, पैराबैंगनी किरणें, उससे हमें कौन बचाती है? Nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide या फिर ओजोन? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी ओजोन, ठीक है। इसका सूत्र होता है दोस्तों ओ थ्री, ठीक है, इसका सूत्र होता है दोस्तों ओ थ्री, ठीक है। इसका दोस्तों ये भी आपका पूछ सकता है कि इसका सूत्र क्या है नाइट्रो ओजोन का, ठीक है, तो ओ थ्री इसका सूत्र होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जैव मंडल में सम्मिलित हैं? केवल पौधे, केवल प्राणी, सभी जैव और अजैव जीव या फिर सभी जीवित जीव? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सभी जैव और अजैव जीव। पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के किस राज्य में, ठीक है, भारत के किस राज्य में बाढ़ सबसे अधिक आती है? भारत, इनमें से दोस्तों कौन सा राज्य है भारत का जिसमें सबसे अधिक बाढ़ आती है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी असम में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन पवनों को हिम पक्षी, ठीक है, हिम पक्षी अथवा हिमरनी कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका चिनुक, ठीक है, चिनुक पवन को फ्रेंड्स हिम पक्षी और हिमरिणी कहा जाता है। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक वर्षा होती है। इनमें से दोस्तों भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? चेरापूंजी में, पश्चिमी घाट, मानसिनराम या फिर कोरमंडल तट। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका चेरापूंजी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। जो सबसे अधिक वर्षा होती है दोस्तों वह चेरापूंजी में होती है। अठारहवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, नेशनल पार्क, ठीक है, नेशनल पार्क पशु विहार निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए बनाए गए हैं? जो नेशनल पार्क है दोस्तों और पशु विहार है उसको किस उद्देश्य के लिए बनाए गए थे? मनोरंजन के लिए, पालतू जीवों के लिए, शिकार के लिए या फिर संरक्षण के लिए? तो जो नेशनल पार्क बनाए गए थे दोस्तों वह संरक्षण के लिए बनाए गए थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पड़ोसी देश नहीं है? तो आपका हो गया बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, ये सब दोस्तों आपका भारत का पड़ोसी देश है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। थाईलैंड जो है दोस्तों वह भारत का पड़ोसी देश नहीं है। अगला क्वेश्चन है बीसवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कठोरतम कठोरतम खनिज है? ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा कठोरतम खनिज है? तो जो सबसे कठोरतम खनिज है दोस्तों वह हीरा है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। अगला क्वेश्चन है इक्कीसवां नंबर दोस्तों, ज्वार भाटा के निर्माण के लिए कौन सा बल उत्तरदायी नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कोरियोलिस शक्ति, ठीक है, कोरियोलिस शक्ति, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कोरियोलिस शक्ति।
बाईसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, सिमलीपाल, ठीक है, सिमलीपाल जीवमंडल नीचे निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये दोस्तों आपका उड़ीसा में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है तेईसवां नंबर, निम्नलिखित प्रकार के बादलों में से अवकाश में सबसे ऊंचा बादल कौन है? सबसे ऊंचे में कौन सा बादल है दोस्तों? पक्षाभ, स्तरीय, वर्षा मेघ या कपासी? तो जो सबसे ऊंचे में बादल है दोस्तों वह पक्षाभ है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भूकंप किस प्रकार की प्राकृतिक आपदा है? वायुमंडलीय, जलीय, जीवमंडलीय, भौमिक। तो जो भूकंप है दोस्तों वह भौमिक आपदा है, ठीक है, भौमिक, ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां नंबर, चूना पत्थर का रूपांतरित रूप है। ये दोस्तों काफ़ी आसान क्वेश्चन है, इसको आप लोग पहले से पढ़ते आ रहे होंगे। इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए संगमरमर। संगमरमर दोस्तों इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अत्यधिक सूखा प्रभावी क्षेत्र है? गुजरात का कच्छ, राज राजस्थान का पूर्वी भाग, अरावली की पहाड़ियाँ, आंध्र प्रदेश के आंतरिक भाग। इनमें से पूछा है दोस्तों, इनमें से सबसे सूखा प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? ठीक है, सबसे सूखा क्षेत्र कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान का पूर्वी भाग। ये दोस्तों सबसे सूखा क्षेत्र है। यहाँ पे दोस्तों लगभग भाग में आप मान के चलिए मरुस्थल है यहाँ पे, ठीक है, लगभग भाग में मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन है सत्ताईसवां नंबर, दिए गए मानचित्र में कौन सी नदी दर्शाई गई है? ये जो दोस्तों आपको यहाँ पे जो दिख रहा है ये यहाँ पे कौन सा नदी है? तो यहाँ पे दोस्तों आपका नर्मदा नदी है, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपका गुजरात है, ठीक है, गुजरात। यहाँ पे दोस्तों आपका गुजरात है और ये गुजरात में दोस्तों आपका नर्मदा नदी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको चित्र दिया रहेगा तो आपको दर्शाना आना, आना चाहिए कि कौन सा राज्य कहाँ है और कौन सा नदी कहाँ है, ठीक है, तभी इस टाइप में का क्वेश्चन आप बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईसवां नंबर दोस्तों, निम्नलिखित में से कहाँ पर दिन और रात बराबर होते हैं? ठीक है फ्रेंड्स, दिन और रात बराबर होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ध्रुव पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। ध्रुवों पर फ्रेंड्स दिन और रात बराबर होते हैं। उनतीसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के रेखा मानचित्र में दिए गए मरुस्थल की पहचान कीजिए। ये दोस्तों आपका जो दर्शाया गया है यहाँ पे कौन सा मरुस्थल है? तो यहाँ पे दोस्तों आपका थार मरुस्थल है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कारक मृदा निर्माण का जैविक कारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी वनस्पति, इसका बिल्कुल दोस्तों सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है इकतीसवां नंबर फ्रेंड्स, कपास की कृषि के लिए सबसे अधिक उपयुक्त मृदा कौन सी है? कपास की खेती के लिए दोस्तों सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी या फिर पीटमय मिट्टी। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका काली मिट्टी, ठीक है। कपास की खेती के लिए जो सबसे उपयुक्त मिट्टी है फ्रेंड्स वह काली मिट्टी है।
अगला क्वेश्चन है बत्तीसवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? इनमें से दोस्तों कौन सा जो है प्राकृतिक आपदा नहीं है, प्रकृति के द्वारा नहीं होता है? तो भूकंप ये तो आपका प्रकृति द्वारा होता है, भूस्खलन, सुनामी ये सब तो प्रकृति द्वारा होता है, लेकिन जो परमाणु विस्फोट है दोस्तों वह खुद मनुष्य द्वारा किए जाते हैं, ये कोई प्रकृति द्वारा नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है तैंतीसवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी गैस भूमंडलीय तापमान के लिए उत्तरदायी है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है चौंतीसवां नंबर, दिए गए मानचित्र में कौन सी चोटी दर्शाई गई है? जो यहाँ पे मिलाया गया है दोस्तों, यहाँ पे कौन सा चोटी है? तो यहाँ पे दोस्तों आपका के टू चोटी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है। और ये दोस्तों आपका भारत का सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, भारत का सबसे ऊंची चोटी है के टू, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका option number A. Last question है दोस्तों, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने दिया? तो ये दोस्तों आपका वैगनर द्वारा दिया गया था, ठीक है, महाद्वीपीय विस्थापन का जो सिद्धांत है दोस्तों वह वैगनर द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।